आज की इस वीडियो में हम जानेगे बेसिक कंपूर्टर पार्ट फोर्थ में और भी इंपूर्ट डिवाइसिस के बारे में तो चलिए अपने वीडियो को स्टार्ट करते हैं बीना दे रखी होए वीडियो स्टार्ट करने से पहले आपसे एक रिक्वेस्ट है कि आप लोग वीडियो को लाइक कर देजिए और चैनल को सब्सक्राइब कर लेजिए ताकि हमारी और भी आने वाले वीडियो का नॉटिफिरेशन आपको मिलता रहें माउस क्या होता है यह एक मुख इंपुट डिवाइस है जिसका उप्योग बिंडोज को कंट्रोल करने के लिए किया जाता है इसे पॉइंटिंग डिवाइस भी कहते हैं इसका आविसका डगलस इंगलवर्ड ने सन 1960 में किया था सबसे हैरान करने वाली बात यह थी कि सबसे पहला कंपूटर माउस लकडी का बनाया गया था साथ ही में इसमें धातु के दो पहिये लगे थे जो माउस होता है हमारा कुछ इस तरीक इसे दिखता है और यहां पी आपका यह इस तरफ लेट बटन होता है और इस तरफ आपका राइड बटन होता है और यह बीज में जो नमबर दूसरा है डबल किलिक जब माउस के लेट बटन को जल्दी जल्दी दो बार दबा कर छोड़ दिया जाए तो उसे डबल किलिक कहते हैं और नमबर तीन है राइट किलिक जब माउस के राइट बटन को एक बार किलिक करके छोड़ दिया जाए उसे राइट किलिक कहते हैं नमबर फॉर्थ है ड्रेग और ड्रॉप जब माउस के लेट बटन से किसी आपजेक्ट को सेलेक्ट करके एक इस्थान से खिसकाते हुए दूसरे इस्थान पर छोड़ देते हैं उसे ड्रेग और ड्रॉप कहते हैं तो इसको यूज कैसे करते हैं सिंगल किलिक डबल किलिक और राइट किलिक और ड्रॉप तो इसको हम देख लेते हैं सिंगल किलिक कैसे करते हैं आप कहीं भी आप एक किलिक करेंगे तो वह सिंगल किलिक कहलाता है आप कहीं किसी file या folder या किसी picture पर आप click करते हैं तो वह select हो जाता है single click करने से और वहीं पर आप double click करते हैं तो आप का फोल्डर या file जिस पर डबल click करते हैं तो वह open हो जाएगा जिसे मैं इस पर double click कर रहा हूं जल्दी जल्दी तो आपको मेरा मौस पोईंटर हालाip भी दिखे हैं कि मैं डबल किलिक कर रहा हूं यहां से यह वाली फाइल ओपन हो गई है और किसी और भी फाइल को double के लिख करके open कर सकते हैं यहां पर इस तरही किसी open हो जा रहा है और दिसरह है right किलिक आप डेश्टाप के खाली अरिया पर राइट किलिक करेंगे राइट बटन अपना मौस का करसर दबाएंगे तो यहां पर कुछ आपसंस मिलेंगे यहां से आप रिफ्रेश भी कर सकते हैं और यहां से धेर सारे आपसं यूज कर सकते हैं और किसी फाइले फोल्डर पर के से पराइट किलिक करते हैं चर्फाह पर लिए फोल्डर को अगर ड्रेग पर ना चाहते हैं तो आपको अपने माऊस का लेट ब्टन की अ presents करके उस फाइल को रेक करना है जैसे कि महां पर हम यहां लिव consensus को हम क्लिक किये यहां पर वीव आप्शन में आपका यह आटो अरेंज आइकन यह अंचेक रहेगा अगर इस तरीके से चेक है तो आपको इसी पी दुबारा से किलिक कर देना है वो अंचेक हो जाएगा तब यह आइक जो फाइलें फोल्डर से आप अपने मर्जी से इसको रख सकते हैं अगर तीसरा है स्कैनर यह एक मुख इंपुट डिवाइस है जिसके दौरा हम डाकुमेंट से फोटो को स्कैन करते हैं और कंप्यूटर मेमोरी में सुरच्छित या सेव करके रखते हैं तो इसकैनर जो होता है हमारा इस तरीके से होता है नमबर चार पर है जोईस्टिक इससे होता है नमबर पांच पर है ट्रेक बॉल इससे पॉइंटिंग डिवाइस भी कहते हैं या माउस की तरह कार करता है इसमें एक और कुछ बटन होते हैं इसका प्रियोग हॉस्पिटल तरह ड्रॉइंग बनाने में किया जाता है तो आगे नमबर छे पे लाइट पेन इसका प नमबर साथ पर है ओमर ऑप्रिकल मार्क रिडर या एक ऐसा डिवाइस है जो कागज पर किसी भी पेन या पेंसिल से लिखे गए चिन्नों की उपस्तिती तथा अनुपस्तिती की जासता है इसका उप्योग प्रोतियोगी प्रिच्छाओं की पुष्टकाओं को जांच करने के लिए किया जाता है जो हमारी इजाम होते हैं OEMR पे तो इसी मसीन से हमारा जो है चेक किया जाता है नमबर आट पे है OCR और्टिकल करेक्टर रिडर इसका प्रियोग विशेश परकार के कॉमा चिन अच्छरों नंबर को पढ़ने के लिए किया जाता है नमबर नौ पे है BCR बार कोड रीडर एक होता है QR कोड वो अलग होता है और BCR बार कोड ये अलग होता है आज कल समानों के उपर काली मोटी पतली लाइन बनी होती है जिन्हें बार कोड कहा जाता है जिसे रीट करने के लिए BCR किया सकता होती है और नमबर 10 पे है यम ICR Magnetic Ink Character Reader इसका प्रियोग चुम्रकी स्याहे को रीड करने के लिए किया जाता है इसका अधिकतर प्रियोग बैंक या पोस्ट हापिस में किया जाता है इसका प्रियोग ज़्यादा तर चेक वगरा को रीड करने के लिए नमबर 11 बेपकेम या एक hardware input device यंद रहे इसका प्रियोग वीडियो रिकॉर्डिंग या वीडियो कॉलिंग में किया जाता है नमबर 12 माइक्रोफोन या भी एक input device है जो किसी भी आवाज को computer में in करता है जैसे कि मैं अभी अपने वीडियो को record कर रहा हूँ तुम्हें अपनी वाइस को computer तक एक microphone की जरीए ही पहुँचा रहा हूँ तो इसी का यूज होता है microphone का और नमबर 13 पर है test screen या भी एक मुख input device है जिसी user अपनी finger से test करके data को in करता है इसका उप्योग जादा तर ATM machine, tablet, mobile phone इत्याद में होता है नमबर 14, biometric या भी एक input device है जो user के finger के निसान को read करता है यहाँ पर मैंने input device का chapter जो है खतम कर दिया है अब आगे की वीडियो में हम next chapter कवर करेंगी तो आप सभी को ये वीडियो कैसे लगा है वीडियो पसंदा है वीडियो को like और चैनल को subscribe जरूब कर लें ताकि हमारी आने वाले नए वीडियो का notification आपको आसाने से मिलता रहे इस note का link आपको description और telegram चैनल दोनों पर मिल जाएगा